ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख। स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से। अध्याय एक, छोड़ो चिंता दुश्चिंता को। सफलता प्राप्त करने के लिए विश्वास एक बहुत ही महत्वपूर्ण शर्त है, प्रिरिक्विजिट है। विश्वास से संपन्न व्यक्ति सफलता प्राप्त करता है। इस महत्वपूर्ण सत्य की चर्चा इस कड़ी में की गई है। आइए अब हम सुनेंगे स्वामी जगदात्मानंद जी की ही बातें। विश्वास से सफलता। भले कर्मों से व्यक्ति को परम कल्याण तथा सफलता प्राप्त होती है। भले कर्मों से व्यक्ति को परम कल्याण तथा सफलता प्राप्त होती है। ऐसे दृढ़ विश्वास तथा आत्मविश्वास का मूल स्रोत ईश्वर पर विश्वास है। एक वैज्ञानिक और एक साधक दोनों ही विश्वास की पूजा करते हैं। विश्वास ही जीवन है। प्रोफेसर विलियम जेम्स ने कहा है, विश्वास उन शक्तियों में से एक है जिनके सहारे मनुष्य जीवित रहता है और इसके पूर्ण अभाव का अर्थ है विनाश। विश्वास आध्यात्मिक जीवन की नींव है। यही ईश्वरीय कृपा प्राप्त करने का साधन है। विश्वास से सब कुछ संभव है। क्या एक ही दिन में ऐसा अचल अटल विश्वास प्राप्त कर पाना संभव है? ईश्वर के प्रति ऐसा विश्वास अर्जित करने के लिए साधक को दिन रात सर्वदा ईश्वर चिंतन करते हुए पथ की सफलता विफलता को नजरअंदाज करते हुए सभी सुख सुविधाओं को त्याग कर ज्ञान विनय का आश्रय लेकर प्रयत्नशील रहना होगा। जैसे तैराकी सीखने के लिए जल में कूदना ही पड़ता है, वैसे ही विश्वास की प्राप्ति के लिए साधक को साधना सिंधु में कूदना पड़ता है।
तैरने का अभ्यास करने वाला व्यक्ति प्रारंभिक अवस्था में भयभीत और विफल हो सकता है, परंतु प्रारंभिक विफलताओं के बाद तैरना छोड़ देने से क्या कोई तैरना सीख सकेगा? इसी प्रकार आध्यात्मिक जीवन में भी सच्चा व सतत प्रयत्न जरूरी है। असफलता मिले तो भी क्या, हमें आगे बढ़ते ही जाना चाहिए। मानसिक तनावों से छुटकारा पाने हेतु हम शांति के सभी उपलब्ध तकनीकों का, मेंटल रिलैक्सेशन टेक्निक्स का प्रयोग कर सकते हैं, पर साथ ही हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि स्थायी शांति केवल आध्यात्मिक साधना से ही संभव है। कल हम चिंतन करेंगे, विश्वास भय को खा जाता है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।